हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज का थंबनेल आपने देखा ही होगा जिसमें कहा गया है कि पैंतीस हजार रुपये दे करके आपको जॉब मिल सकता है कनाडा में। अगर आप भी एक जॉब सीकर हैं, कनाडा जाना चाहते हैं और आप भी सोचते हैं कि पैंतीस हज़ार रुपया दे करके आप कनाडा पहुंच सकते हैं, तो इस वीडियो को आखिरी तक जरूर देखें, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूं कि यार पैंतीस हज़ार में आप कनाडा पहुंच सकते हैं मेरा भाई। जी हाँ, अगर आप जॉब सीकर हैं, आप भी चाहते हैं कि अच्छा खासा पैसा इनकम करें, कनाडा में जाकर लाखों रुपए इनकम करें, तो यार सबसे आसान तरीका है मेरा दोस्त, पैंतीस हज़ार रुपया खर्च करो और कनाडा पहुंच जाओ, जाके लाखों रुपया कमाओ और एक आलिशान जिंदगी जियो, है कि नहीं? अगर आपका भी यही सोच है तो मैं गुजारिश करता हूं कि आज का इस वीडियो को जरूर देखें। नमस्कार, मैं हूं अशोक कुमार साहू, करियर कोच, और आप देख रहे हैं Lavanya global career planner YouTube channel. Canada जाने का मन किसका नहीं होगा यार। जो भी व्यक्ति जो विदेश जाकर काम करना चाहता है, ज़्यादा पैसा अर्न करना चाहता है, तो सबसे पहले जो जहन में आता है वो है कनाडा, क्योंकि कनाडा में इनकम ज़्यादा होता है। ट्रस्ट मी, मैंने भी देखा है इंडिया का ज़्यादातर लोग जो हैं सबसे पहले पसंद करते हैं कनाडा जाना, उसके बाद कोई और कंट्री। और इसी चीज़ का फ़ायदा उठा रहे हैं लोग। जी हाँ, कहते हैं कि कोई पाँचवीं पढ़ा है, कोई दसवीं पढ़ा है, कोई आठवीं पढ़ा है, वो भी कनाडा पहुंच सकता है। और मैंने कई बार बताया है कि दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। आप अगर कम पढ़े लिखे हैं तो आप डायरेक्टली जब अप्लाई करते हैं, अगर क्लाइंट आपको शॉर्टलिस्ट करता है तभी जाके आपका जॉब होता है, अन्यथा किसी एजेंसी के थ्रू अगर आप जा रहे हैं दोस्तों तो आपको जॉब मिलेगा ही नहीं। ठीक है, पैंतीस हजार क्यों मांगते हैं आपको? सबसे पहले कहा जाता है कि देखिए आपका जो भी खर्चा होगा उसमें का सिर्फ आपको दस परसेंट यहाँ पर देना है, ओके, या पाँच परसेंट देना है, या सिंपली बोल देते हैं कि भाई आप यहाँ पर पैंतीस चालीस हज़ार रुपये दे दीजिए और बाकी जो पैसा है आप वहाँ पहुँचने के बाद आपका सैलरी से कटेगा। अगर आपको यकीन नहीं है कि मैं ऐसा ही बोल रहा हूँ तो मेरा एक व्यूअर का आप मैसेज देख लीजिए, मैं यहाँ पर किसी का नाम नहीं बताने वाला हूँ, जस्ट आप एक मैसेज देख लीजिए, उसके बाद आपको समझ में आ जाएगा कि सच में कोई पैंतीस हज़ार रुपया में कनाडा पहुंच सकता है। लिहाजा ये होता है कि लोग जो है दोस्तों पैसा पे कर देते हैं और पैसा पे करने के बाद फिर आपका नंबर गायब भी हो जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, हाय सर, वन क्वेश्चन था मेरा, ठीक है, मैं एक एजेंडा सा मिला था, मेरा कनाडा में जॉब चाहिए, उसने मेरे को बोला कि इधर मेरे को पैंतीस हज़ार देना है, यानी कि पैंतीस हज़ार रुपये आपको पे करना है और और फिर कंपनी से पचास पचास हज़ार कट जाएंगे, यानी यहाँ पर पच्चीस पैंतीस हज़ार रुपये देना है और बाकी जो पैसा है, कितना टोटल पैसा है बताया नहीं है, आगे देखते हैं, ठीक है। बाकी जो पचास पचास हज़ार रुपया आप हर महीने अपना सैलरी से कटवा सकते हैं, यानी कि सैलरी से कट जाएगा, ठीक है। आगे और देखते हैं आगे क्या लिखा है, ठीक है। ये उनका डॉक्यूमेंट लिस्ट है, वो भी आपको मैं दिखाता हूँ। तो ये है दोस्तों डॉक्यूमेंट लिस्ट। अब डेटेड रेज्यूमे, पासपोर्ट, फोटो पैंतीस into forty five M M size का, वाइट बैकग्राउंड, ठीक है, अस्सी परसेंट फेस दिखना चाहिए, Aadhaar card, PAN card, elections card, any two, ठीक है, all educational certificates, experience certificates, job offer letter, resign letter etcetera, bank statement six month का होना चाहिए, all the financial documents, bank balance certificates, ठीक है, पाँच से सात लाख रुपया होना चाहिए, ठीक है, मैरिज सर्टिफिकेट अगर कोई है तो, आईटी रिटर्न्स दो साल का, प्रॉपर्टी वैल्यूएशन रिपोर्ट एक चाहिए, ठीक है, benefit accommodation, food, air tickets, medical and transportation, ठीक है, ये था टोटल आपका बेनिफिट्स और आपका डॉक्यूमेंट लिस्ट। टोटल कॉस्ट यहाँ पर लिखा है दोस्तों दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये, यानी कि दो लाख पैंतीस हज़ार रुपये में आप पहुँच जाएंगे कनाडा, ठीक है। पैंतीस हज़ार रुपये जैसे हमने पहले मैसेज पढ़ा, पैंतीस हज़ार रुपये आपको अभी देना है, ठीक है, जाने से पहले, और बाकी जो दो लाख है वो वहाँ पहुँचने के बाद पचास पचास हज़ार करके कटने वाले हैं। इस तरह से मेरा समझ में आया, ठीक है, आपको समझ में आ रहा होगा। जो दूसरा है दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं इंटरव्यू टेलीफोनिक होगा, स्काइप पे हो सकता है, और हंड्रेड परसेंट होने के बाद ऑफर लेटर आने वाला है, ठीक है। Two plus one three years का वीज़ा होगा, दो लाख आपका मतलब टोटल खर्चा होंगे, पैंतीस हज़ार रुपया देना पड़ेगा, एक लाख पच्चीस हज़ार या दस हज़ार, ओके, ये दस हज़ार प्लस पच्चीस हज़ार एक वीक के अंदर देना है, ठीक है। और इस तरह का ये टोटल मतलब जो भी है आपका प्रोसेस बताया गया है। तो दोस्तों आप समझ गए, ये जो पैंतीस हज़ार मैं नहीं कह रहा था, ठीक है, ऐसे मार्केट में हो रहा है कि आप दो लाख पैंतीस हज़ार में पहुंच सकते हैं कनाडा, जहां पर सिर्फ आपको पैंतीस हज़ार रुपये देना है और बाकी जो दो लाख है आप जाने के बाद आपका सैलरी से कटने वाला है। ऐसे अगर आपको भी कोई कहता है प्रोसेस के लिए तो उनको बिल्कुल भी ट्रस्ट ना करें, क्योंकि ऐसा प्रोसेस बिल्कुल नहीं होता है दोस्तों कनाडा का। मान लीजिए आपको अगर कोई मोबाइल फ़ोन जो आईफोन है, अगर उसका नया प्राइस एक लाख बीस हज़ार या डेढ़ लाख का है, अगर आपको कोई बीस हज़ार में देता है तो क्या आप उसे लेंगे? या दस हज़ार में देता है तो क्या आप लेंगे? बिल्कुल नहीं। आपके मन में कई प्रकार के क्वेश्चंस उठेंगे, कई प्रकार के सवालात आएंगे कि यार जो डेढ़ लाख मार्केट में जिस सामान का प्राइस है वो भी नया, और अगर आपको कोई दस हज़ार या बीस हज़ार में बेच रहा है तो कहीं ना कहीं आपके दिमाग में ये ख्याल ज़रूर आएगा कि भाई ये कहीं ना कहीं झूठ बोल रहा है या कहीं ना कहीं ये सामान में कोई डिफेक्ट है। सही है कि नहीं? तो अगर आपको कनाडा में जाने के लिए कहता है कि आप पैंतीस हज़ार रुपया दे दीजिए और बाकी पैसा वहाँ पर आपको पे करना होगा, तो बिल्कुल भी गलत है दोस्तों, ऐसा बातों में बिल्कुल ना आए। कभी भी कोई भी एम्प्लॉयर किसी भी एम्प्लॉयज़ का सैलरी से पैसा नहीं काटता प्रोसेसिंग के लिए। कोई भी कंपनी कभी भी किसी भी एम्प्लॉयज़ से पैसा चार्ज नहीं करता है। जो भी चार्ज होता है वो चार्ज लाइक लॉयर चार्ज हो गया, immigration चार्ज हो गया, आ, कन, मतलब एजेंट्स का चार्ज हो गया, एजेंसी का जो होता है चार्जेस हो गया, ठीक है, या इस तरह के और कोई भी इधर उधर का खर्चा होता है, फ्लाइट खर्चा हो गया, इंश्योरेंस का खर्चा हो गया, ठीक है, पेपर वर्क का काम मतलब खर्चा हो गया, तो इस तरह का अलग से खर्चा होता है। लेकिन कोई भी एम्प्लॉयर किसी भी जॉब सीकर से जो अप्लाई करता है जॉब, उससे कभी भी चार्ज नहीं करता है। अगर कोई कंपनी से चार्ज करता है तो यार मैं तो मानूंगा कि वो कंपनी के पास औकात ही नहीं है सैलरी देने का, ठीक है, तो वो क्यों हायर करेगी किसी को, राइट और रॉन्ग। तो भैया आप सतर्क रहें, इस तरह का जो प्रोसेस कहा जाता है आपको उसमें बिल्कुल भी ध्यान ना दें, अन्यथा आपका पैसा डूबेगा ही डूबेगा। इस बंदे का पैंतीस हज़ार रुपये गया समझो, सही है कि नहीं, जो पैसा पे किया इन्होंने पैंतीस हज़ार रुपये गया। अगर आप भी ऐसा करते हैं तो आपका भी पैसा डूब सकता है, तो इससे बचें। पहले मार्केट में रिसर्च करें, कौन सा कंट्री जाने के लिए क्या ज़रूरत पड़ता है, कौन सा कंट्री जाने में कितना खर्चा होता है, उसके बाद ही अगर आप डिसीजन लेते हैं तो कहीं ना कहीं आप अपना पैसा बचा सकते हैं। और इस तरह का मेरे पास कई केसेस आते हैं दोस्तों हर दिन, तो मैंने सोचा एक और वीडियो बना लेता हूं ताकि ऐसे जो बंदे पैसा जो डुबो रहे हैं कम से कम वो अपना पैसा बचा सकें। दोस्तों आपका क्या ख्याल है, ये जो कर रहे हैं जो बीस हज़ार तीस हज़ार रुपये में कनाडा पहुंचने वाला सिस्टम, क्या वो सही है? अगर आप मानते हैं सही है तो नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आप सोचते हैं कि नहीं ये स्कैम है तो भी आप अपना कमेंट नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। और इसी तरह इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर आप पहले बार चैनल पे आए हैं तो। और अगर आज का हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो, तो वीडियो को एक लाइक जरूर दीजिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर करें ताकि वो भी इस तरह के स्कैम से बच सकें। तो दोस्तों आज के बस इतना ही, मिलते हैं इसी तरह का एक और नए वीडियो में नया टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप रखें अपना ख्याल और मुझे दी इजाज़त। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।